हेलो किसान भाइयों, आज मैं आपके लिए एक new insecticide लेकर आया हूँ, जो आपके खेत में आने वाली कई प्रकार के कीटों को ख़त्म करने में मदद करेगी। और ये इंडिया इंसेक्टिसाइड इंडिया लिमिटेड की ये दवा है, जो tractor Brand के नाम से आती है। और किसान भाइयों, ये निसान कंपनी द्वारा निर्मित इसका जो कॉम्बिनेशन है, जो निसान कंपनी ने इसका पेटेंट कराया हुआ है, और ये एक new insecticide है। जितनी भी अभी इंसेक्टिसाइड आ रही हैं वो पुराने कॉम्बिनेशन पर बेस्ड आ रही हैं, ये एक न्यू कॉम्बिनेशन है किसान भाइयों। तो इस वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल में shinwa insecticide के बारे में बताने जा रहे हैं। तो किसान भाइयों, आपको वीडियो को पूरा देखना है और ध्यान से देखना है और बारीकी से देखना है। तो किसान भाइयों, चलिए बात करते हैं shinwa insecticide के बारे में। किसान भाइयों, ये tractor Brand का shinwa insecticide है, जो किसान भाइयों आपके खेत में आने वाली किसी भी प्रकार की इल्ली हो या माइट हो, थ्रिप्स हो, हॉपर हो, डायमंड बेथ मॉक हो, aphid, jassid, mite, white fly, सारों को ख़त्म करने में ये मदद करता है। गुलाबी इल्ली हो, हरी इल्ली हो, पर फल छेदक हो, तना छेदक हो, कुछ भी हो, वो सारों को ये ख़त्म करने में किसी भी इंसेक्टिसाइड के साथ नहीं लगाना है, क्योंकि यही सारे कीटों को नष्ट कर देगी। आपके खेत में इल्ली हो, रेड माइट हो, वाइट फ्लाई हो, थ्रिप्स हो, एफिड हो, जैसिड हो, फ्रूट बोरर हो, हरी इल्ली हो, गुलाबी इल्ली हो, अमेरिकन इल्ली हो, अमेरिकन पिनवॉर्म हो, कुछ भी हो, सारों को ख़त्म करने में मदद करेगी। किसान भाइयों, बात करें जो shinwa insecticide में जो टेक्निकल डला हुआ है, जो टेक्निकल है इसमें इसमें टेक्निकल डला हुआ है fluxametamide ten percent E T E C formulation में डला हुआ है। fluxametamide ten percent E C formulation में। ये फॉर्मूलेशन एक ट्रांसलेमिनार फॉर्मूलेशन है, जो अगर आप अपने पौधों में अगर इसका छिड़काव करेंगे तो पत्ते के सतह के नीचे अगर आपके जो कीट होते हैं और वहाँ तक दवा नहीं पहुँच पाती है तो उन पर भी ये इफ़ेक्ट कर देती है, क्योंकि इसमें ट्रांसलेमिनार एक्शन है। और इसमें फाइटो फाइटोटॉनिक इफ़ेक्ट भी डाला गया है, जिसके कारण आपके पौधे हरे भरे हो जाते हैं और आपको अच्छी यील्ड मिलती है, जिससे कि क्लोरोफिल ज़्यादा बनता है। और किसान भाइयों, बात करें इसके इफेक्टिवनेस की, तो आपको इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, क्योंकि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग और न्यू दवा है। इस वजह से बात करें किसान भाइयों, इसमें क्विक नॉकडाउन ऑप्शन है, मतलब कि ये तुरंत कीटों पर असर करती, अपना काम करना शुरू कर देती है, जिससे कि संपूर्ण कीट ख़त्म हो जाते हैं। किसान भाइयों, बात करें इसके प्राइस और डोज की, तो इसका जो प्राइस है, और आप इसे किसी भी फसल में, टमाटर में, मिर्च में, गोभी में, बैंगन में, दालों में, आप किसी भी फसल में लगा सकते हैं। बैंगन में, भिंडी में, गोभी, पत्ता गोभी, दालें कुछ भी लगा सकते हैं। बात करें किसान भाइयों, इसका आपको कितने एमएल डोज रखना है, तो इसको किसान भाइयों आपको पंद्रह लीटर की टंकी में आपको पंद्रह एम एल डालकर, पंद्रह लीटर की टंकी में पंद्रह एम एल डालकर अपने खेत में सुबह या शाम को इसका स्प्रे कर देना है, या फिर एक एकड़ के लिए 200 लीटर पानी में 160 एम एल डालकर आपको अपने एक एकड़ खेत में स्प्रे कर देना है। किसान भाइयों, बात करें इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस रहने वाला है पचास एम एल का पैक आपको सात सौ पचास रुपये में मिल जाता है अपनी जी नज़दीकी स्टोर से। और इसके साथ आपको एसिटिक दवाओं का उपयोग नहीं करना है, जैसे कि सल्फ़र फंगीसाइड हुई, फॉस्फेट हुआ, कॉपर कॉपर एसिड दवाएं हुई, इनका आपको इसके साथ उपयोग नहीं करना है। और आप इनको छोड़कर किसी भी टॉनिक, किसी भी फंगीसाइड का इसके साथ स्प्रे कर सकते हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट में लिखें।